Hello students, welcome back to my YouTube channel. मैं ALISH MADHANI आज आपको समझाने वाला हूं साइंस में फेल होना नामुमकिन है। आपने मेरे पास डिमांड की थी कि सर आपने जैसे मैथ्स का एनालिसिस किया है ऐसा साइंस का कर दीजिए, थोड़ा खुश कर दीजिए, मजा आ जाएगा। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखना, काफी नॉलेजेबल होने वाला है। आपने मैथ्स की वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए तहे दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैंने साइंस का एनालिसिस करके आपके सामने आ गया हूं। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए, बिना सस्पेंस बढ़ाते हुए, आपकी उत्सुकता को ध्यान में रखते हुए शुरुआत करते हैं साइंस। चलिए शुभारंभ करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे सेक्शन डी की। अब देखिए सेक्शन डी के अंदर chapter number 2, chapter number 4, chapter number 4, chapter number 6, chapter number 11 और चैप्टर नंबर 13 आ रहे हैं। अब ऐसे आप लोग देखने जाए तो सबसे इजी अगर मुझे यहाँ चैप्टर लगता है तो चैप्टर 6 है, बिकॉज चैप्टर 6 में आपको काफी कम पढ़ना है। आप बोल रहे સાહેબ હું બાગા મરાવો છો, આટલું બધું વાંચવાનું તમને ઓછું લાગે છે એમાં? बट बहुत इजी है। न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, ये तीन टॉपिक के अंदर बहुत ही, मतलब ऐसे देखने जाओ तो मैंने इतना डिटेल में समझा दिया है आपको यूट्यूब पर कि आपको ऐसा डाउट तो रहेगा ही नहीं। तो ये शायद आप लोग कवर कर लोगे, ठीक है। अब दूसरा है चैप्टर 13, इसमें तो ना के बराबर चीजें को बचाया हुआ है। इसमें देखो आपको कैरेक्टरिस्टिक्स है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती है, force acting on a current carrying conductor, और तीसरा है डोमेस्टिक वायरिंग और प्रिकॉशंस। बचा क्या, मतलब इसके अंदर भी बहुत कम चीजें हैं। और भाई ये तो भाई अपना बोनस चैप्टर मान के चलो, आगे का निकाल दिया, पीछे का निकाल दिया, बीच का पार्ट रहने दिया है। मतलब चैप्टर 11 बहुत ही कम, मतलब ना atmospheric refraction, twinkling of star, why do planet not twinkle, sunrise, sunset, formation of rainbow, Newton का एक्सपेरिमेंट, डिस्पर्जन ऑफ लाइट और ग्लास प्रिज्म। आपको पता होगा ये सारे के सारे ऐसे देखने जाए तो मैंने इसकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की शीट भी बना दी है मेरी चैनल पर। देखो पूरा अच्छा खासा ट्विस्ट देखना, ये चैप्टर है कितने मार्क्स का, ये सेक्शन आपका है 20 मार्क्स का, है ना, 20 मार्क्स का। अब देखो इतना मैंने निकाला। अब उसके बाद आगे बढ़ता हूं मैं, आगे कौन सा सेक्शन आता है, आगे आपका आ जाता है सेक्शन सी, ठीक है। सेक्शन सी की बात करते हैं तो सेक्शन सी में आएगा आपका चैप्टर 1, फिर आएगा आपका चैप्टर 3, फिर आएगा आपका चैप्टर 7, फिर आएगा आपका चैप्टर 8, फिर आएगा चैप्टर 10 और फिर आएगा आपका चैप्टर 12।
अब देखो इतने चैप्टर में से सेक्शन सी को बनाया हुआ है, इधर भी बात कर लेते हैं हम, इधर आ जाओ भाई इधर, तो इधर बात करते हैं चैप्टर 7 की। चैप्टर 7 कितना इजी है, कुछ धाड़ नहीं मारने की है। Control and coordination, only animal hormones पढ़ना है, ह्यूमन ब्रेन पढ़ना है, और क्या पढ़ना है, और तो कुछ नहीं पढ़ना है। बहुत ही इजी है। इसको भी मैंने किसी चैप्टर की डिमांड हो या ना हो, चैप्टर 8 की डिमांड तो होती है साहेब, चैप्टर 8 बनाए दो। और चैप्टर 8 मैंने पढ़ाया भी है और आपको कड़क वे में समझाया भी है, इसका भी वीडियो है और इसके भी आईएमपी क्वेश्चन आंसर्स मेरे चैनल पर है, है ना। फिर भाई चैप्टर 10 बचा ही क्या है, कुछ बचा ही नहीं है ना इस चैप्टर में। वही तो साहेब इतना तकलीफ है, तो भाई जे वाचवानु छे एना वीडियो छे। और बचता है लेंस के डायग्राम, इसके न्यूमेरिकल्स तो निकाल दिए लेकिन लेंस के डायग्राम कर लेना। और last but not the least is like chapter 12। Chapter 12 मानो या ना मानो करना पड़ेगा। अगर चैप्टर 12 को ऑप्शन में रखना है तो चैप्टर 3 कर लेना, चैप्टर 3 कर लेना। देखो ये 20 मार्क्स का, ये कितने मार्क्स का सेक्शन है, ये 18 मार्क्स का सेक्शन है, ठीक है। अब मैं बताता हूं आपको सब कैसे होगा, सब कैसे होगा, आपको सब समझाता हूं। नेक्स्ट बात करता हूं सेक्शन बी की। ध्यान से देखना, ट्विस्ट है, बड़ा ट्विस्ट, बहुत ही बड़ा सरप्राइज देने वाला हूं आपको, बहुत बड़ा है इसके अंदर, कितना बड़ा है आप मानोगे नहीं, उतना बड़ा सरप्राइज है। देखो चैप्टर 1, चैप्टर 3, चैप्टर 7, चैप्टर 8, चैप्टर 8, नहीं सॉरी, यहां ये एक्चुअली मेरे ख्याल से सेक्शन एक ही मिनट है, यहां पर एक्चुअली मेरे ख्याल से मैंने सेक्शन बी की जगह सेक्शन सी के वेटेज लिख दिए। सेक्शन बी आता है चैप्टर 2, चैप्टर 3, फिर आता है चैप्टर 5, फिर आता है चैप्टर 8, चैप्टर 9, चैप्टर 12, फिर आता है चैप्टर 13, चैप्टर 15 और फिर आता है चैप्टर 16। तो देखो यहां पर भी आपके पास बहुत ऑप्शन है। तो देखो यहां पर अगर मैं आपको बताता हूं तो चैप्टर 16, यहां पर मैं आपको बताता हूं चैप्टर 15, चैप्टर 13 मैग्नेटिक इफेक्ट की जो हमने बात की, और ये चैप्टर 12, चैप्टर 12, चैप्टर 9, चैप्टर 8, चैप्टर 5।
अब भाई सर आपने कुछ अजीब से सर्कल मारे हैं आज, ये सेक्शन कितने मार्क्स का है, ये भी 18 मार्क्स का है। अब देखो मेरी बात ध्यान से समझना, अगर आपको चैप्टर 6 का एक आता है, अगर चैप्टर 11 का एक आता है और चैप्टर 13 का एक आता है, ऐसा मान के चलता हूं, तो 4 मार्क्स, तो यहाँ पर अगर आपको पूरे के पूरे 4 मार्क्स मिलते हैं, ध्यान से देखना, तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे 12 मार्क्स, ठीक है। अब अगर आपको यहाँ पर चैप्टर 7 का एक आता है, चैप्टर 8 का एक आता है, चैप्टर 3 ऐसे मेरे ख्याल से बहुत इजी है, चैप्टर 3 मेरे ख्याल से बहुत इजी है और चैप्टर 10 भी इजी है, इसमें ज्यादा कुछ बचा नहीं है। तो अगर ये अगर मैं मिला दूं 1 2 3 4, तो ये आपका 3 मार्क्स का है, तो यहां हो जाएंगे आपके 12 मार्क्स, यहां आपके हो जाएंगे 12 मार्क्स, यहां 12 मार्क्स। और यहां आपको देखो चैप्टर 16, चैप्टर 15, चैप्टर 13, चैप्टर 12, चैप्टर 9, चैप्टर 8 और चैप्टर 5 सबसे इजी। चैप्टर 5 को भी अगर नहीं करते हो तो चैप्टर 3 कर लेना। अगर इतना भी आता है तो 1 2 3 4 5 6 7, तो यहां हो जाएंगे 14 मार्क्स। अब आपने एक चीज बड़ा सरप्राइज मेरा देखा, क्या है था इसमें सरप्राइज? मैंने हर जगह पर देखो केमिस्ट्री को कंसीडर ही नहीं किया है, केमिस्ट्री को साइड पे ही रखा है। देखो ये दो चैप्टर केमिस्ट्री के हैं, यहाँ पर येलो सर्कल मारा हूं, येलो दिख नहीं रहा होगा, ब्लैक करता हूं। ये खाली मेरा एनालिसिस है, ऐसा नहीं आपको नहीं करना है, ये तो जस्ट मैं बता रहा हूं। मैंने केमिस्ट्री को साइड पे निकाला है, ये रहा केमिस्ट्री साइड पे है। देखो ऑप्शन में रखा है, अगर चैप्टर 3 कर रहे हो तो चैप्टर 12 मत करो, अगर 12 कर रहे हो तो मैंने ऐसा सोच के रखा है। तो ये देखो केमिस्ट्री को साइड पे निकाला है, यहां पर 3 है, एक केमिस्ट्री लेना पड़ेगा, तो यहां अगर 3 पढ़ रहे हो तो यहां भी 3 पढ़ लेना, कवर हो जाएगा। और ये सबके क्वेश्चन आंसर देखो मैंने केमिस्ट्री को साइड पे रखा था, मैंने केमिस्ट्री वाले पार्ट को साइड पे रखा था। और दूसरा सरप्राइज ये था कि चैप्टर नंबर 14 में, चैप्टर नंबर 14 के कोई क्वेश्चन आंसर्स आया ही नहीं है, ओनली ऑब्जेक्टिव्स आए हैं। तो करने का क्या, एक बार पढ़ लेना, बिकॉज शायद उधर उधर हो जाए वेटेज। ये तो सिर्फ मैंने एक एनालिसिस रखा है ताकि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट कर सकूं, आपको मोटिवेट कर सकूं। तो देखो आपके यहां पर अब मिला के हो जाते हैं 12, 12 प्लस 12 प्लस 14, तो कितना हो जाएगा 24, 24 प्लस 14, 4 प्लस 8, और ये हो जाएगा आपका 38। ये हो गया 38 मार्क्स। बाकी आपका ऑब्जेक्टिव्स अभी भी बाकी है, तो भाई ऑब्जेक्टिव्स में आपको आ गए दूसरे 12, ऑब्जेक्टिव्स में आ गए दूसरे बारह, तो यहाँ हो गए आपके आठ ने दो दस ने पचास। और अगर ये पचास मार्क्स हो जाते हैं इंटरनल में, एकदम मस्तीखोर लड़का हो, मेरे जैसे बोलने जैसा हो, मेरे जैसा हो, मस्ती बहुत करता हो, पंद्रह मार्क्स, तो भाई ये हो गए पासेट। तो आप मुझे बताओ कहाँ से फेल हो सकते हो? ये तो सिर्फ मैंने मेरे दिमाग का एनालिसिस किया है कि मैंने देखो केमिस्ट्री निकाल दिया, ऐसे केमिस्ट्री निकालने लायक नहीं है, जितना इजी केमिस्ट्री है उतना नहीं है। मतलब केमिस्ट्री मेरे ख्याल से इजी है, कुछ आंसर्स फिक्स है जैसे पता चल जाता है। चैप्टर फोर में देखो सोप, उसके अलावा कुछ बचता ही नहीं है लॉन्ग क्वेश्चन से पूछने के लिए। चैप्टर टू में भी इजी है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं मत करो, करना जरूर, लेकिन ये तो जस्ट मैंने एक एनालिसिस किया कि अगर आपको आता है, आप केमिस्ट्री आता है तो देखो आप अपने वे में ही बना सकते हो। ये तो मैंने जस्ट ऑब्जर्व किया कि ये चैप्टर ये जगह पर पूछे हैं। अगर ऐसा होता है, अगर इसी तरह से अगर पेपर में वेटेज मेंटेन करके उस जगह पर क्वेश्चन पूछते हैं तो बड़ा मजा आने वाला है। तो आपके हाथ में सिक्सटी फाइव है, चलो सिक्सटी फाइव नहीं, आप सिक्सटी तो लेकर आओगे, और सिक्सटी मतलब सिक्सटी परसेंट हुआ। तो आप सोचो आप किस तरह से कर सकते हो, आपका लेवल कौन सा है, आप किस तरह से मेहनत करोगे। ये तो मैंने मेरे दिमाग से एनालिसिस किया। अगर आपको केमिस्ट्री इजी लगता है केमिस्ट्री करो, फिजिक्स लग रहा है, बायो लग रहा है। और एक बात, सबके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हर एक चैप्टर के थर्टीन चैप्टर तक सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स निकाले हुए हैं। तो आपको बिना टेंशन लिए जाके कुछ क्वेश्चन आंसर्स को लर्न करना है और बड़े आराम से अगर उसको लर्न करोगे आपको आराम से स्कोरिंग होगा, क्योंकि मैंने जो भी किया है प्रीवियस ईयर पेपर्स, मेरा एक्सपीरियंस आपके लिए फुल्ली लगा दिया है। तो यहाँ पर चलिए मैं आज का वीडियो एंड करता हूँ। वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर दो, जीएसईबी स्टूडेंट्स के साथ जरूर पहुंचाना, बिकॉज मैं जीएसईबी स्टूडेंट्स के लिए ऐसे कंटेंट लाते रहता हूँ। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Till that keep watching, keep sharing, bye bye.